Hello, welcome to MDN Public School of Education Kalayat. बच्चों, जैसे कि आप लोगों को पता है, मैं Manisha Dhiman आप लोगों को सिक्स क्लास की इंग्लिश ग्रामर जो है वो टीच कर रही हूँ। और आप लोगों का जो सेंटेंस हम लोग क्या कर चुके हैं, हम तीन चैप्टर्स जो है हमारे कर चुके हैं। हम लोग बैक जाके थोड़ी इनकी रिवीजन ले रहे हैं because हमने, मैंने तब आप लोगों को क्या किया था, सिर्फ उनके मीनिंग और डेफिनेशन समझाई थी। अभी उन चैप्टर्स की एक्सरसाइज भी रहती है। तो आप लोग अपनी फेयर नोटबुक में क्या करेंगे, सबसे पहले आपका चैप्टर जो है, जैसे ये फॉर एग्जाम्पल सेंटेंस मैं करवा रही हूँ, तो सेंटेंस के मैंने आप लोग को जो डेफिनेशन लिखवाई है, सबसे पहले आप लोग वो डेफिनेशन करेंगे और वो डेफिनेशन करने के बाद मैं ये जो एक्सरसाइज आपको A one two three as a sequence करवा रही हूँ, वो आप विद सॉल्यूशन अपनी नोटबुक के अंदर करेंगे। और जैसे कोई बच्चे ऐसे हैं जो फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर किसी बच्चे ने भी फर्स्ट लेक्चर से मेरी वीडियो नहीं देखी है तो मैं जो भी करवा रही हूँ वो उसको समझ नहीं आएगा। तो मेरी आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर हर वीडियो का अपना लिंक दिया हुआ है, तो आप back to back back to back video जाकर मेरे फर्स्ट लेक्चर से स्टार्ट कर सकते हैं और उसको अच्छे से समझ सकते हैं और देख सकते हैं। और रही बात नोटबुक प्रिपरेशन की, जो भी बच्चे अभी वीडियो देख रहे हैं, जिस चैनल पे आप वीडियो देख रहे हो उसी चैनल के ऊपर मैंने अपनी स्पेशल इंस्ट्रक्शन डाली हुई है कि आप लोग क्या करोगे, इंग्लिश लिटरेचर की और ग्रामर की जो नोटबुक है वो आपने कैसे प्रिपेयर करनी है, उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें आपने लिखनी है, किस सीक्वेंस में लिखनी है और क्या-क्या चीज़ें उसके अंदर मेंशन होनी चाहिए, मैंने सब दिया हुआ है। आप उस वीडियो को भी देखें और साथ के साथ उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर जो जो है उसे भी पढ़ें अच्छी तरह से। और अब बच्चों, हम लोग लास्ट वीडियोज़ में क्या कर चुके हैं, जैसा आप लोगों को पता है, मैं करवा भी चुकी हूँ कि हम लोगों ने काइंड्स ऑफ सेंटेंस चार पढ़े थे और कल वाली वीडियो में मैं आपको एक तो डिक्लारेटिव के पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स बता चुकी हूँ, साथ के साथ मैं आपको इंटेरोगेटिव सेंटेंस के भी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कौन से होते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंस जिनके पीछे क्वेश्चन मार्क होता है, और कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो डब्ल्यू एच क्वेश्चन होते हैं, यानी डब्ल्यू या फिर एस से स्टार्ट होते हैं, वो हमारे डब्ल्यू एच क्वेश्चन। जैसे हमने यहाँ तक कर चुके थे, अब हम इसको आगे स्टार्ट करते हैं। जैसे देखिए डब्ल्यू एच क्वेश्चंस कौन से जो डब्ल्यू या एस से स्टार्ट होते हैं, जैसे where, what, why, when, who, how, whom भी होता है इसमें, विच, ये सारे क्या हैं हमारे डब्ल्यू एच क्वेश्चंस हैं। मैक्सिमम कुछ हमारे जो क्वेश्चंस होते हैं इंटेरोगेटिव वो येस या नो में भी होते हैं। अब वो येस या नो में कैसे बनते हैं, जैसे यहाँ पे देखो आप लोगों को पहला जो सेंटेंस है क्या दिया हुआ है, why are you not studying, why are you not studying, तुम पढ़ क्यों नहीं रहे। अब इसकी हिंदी तो ये बनी। अब अगर हमें इसे येस नो में करना है तो क्या करेंगे, इसका डब्ल्यू एच वाई, वाई को गायब कर दीजिए और अब ज़रा इसे पढ़िए, Are you not studying, क्या तुम नहीं पढ़ रहे? तो आंसर किसमें आएगा, हाँ या ना में, यानी येस या नो क्वेश्चन बन गए। तो जब भी हेल्पिंग वर्ब आगे आ जाती है, सब्जेक्ट पीछे रहता है, वो हमारे येस नो क्वेश्चन बनते हैं। और जब हमारे डब्ल्यू एच क्वेश्चन आगे आ जाता है तो वो हमारा पूरा डिस्क्रिप्शन आंसर बनता है हमारा उसका, यानी हमें उसे पूरा ब्रीफ में बताना पड़ता है। तो बच्चों, always put a mark of interrogative at the end of an interrogative sentence. Interrogative sentence के पीछे आप लोगों को इंटेरोगेटिव मार्क यानी इंटेरोगेशन मार्क ज़रूर मिलेगा, वो आपका क्या होगा, इंटेरोगेटिव सेंटेंस। अब नेक्स्ट हम लोग पढ़ रहे हैं हमारा इंपेरेटिव सेंटेंस। इंपेरेटिव सेंटेंस क्या होता है, जो किसी कमांड को, रिक्वेस्ट को या एडवाइस को, जब मैंने आप लोगों को बिल्कुल फर्स्ट एक्सरसाइज, फर्स्ट और सेकंड मेरा लेक्चर है उसके अंदर मैंने इन लोगों की डेफिनेशन आपको बता रखी है और सेम वही चीज़ आपको नोटबुक के अंदर लिखनी है, ठीक है। अब इंपेरेटिव सेंटेंस देखिए ज़रा, जो हमें क्या एक्सप्रेस करेंगे, तो कोई कमांड दे रहे हो, कमांड इन द सेंस कि कोई आपको ऑर्डर दे रहा हो, कोई एडवाइस दे रहा हो, रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट कब करते हैं, जब हम प्लीज़ बोलते हैं, कोई सजेशन दे रहा हो, तो वो हमारे कौन से होते हैं, वो होते हैं हमारे इंपेरेटिव सेंटेंस। अब हमारे इंपेरेटिव सेंटेंसेस हैं, फॉर एग्जांपल इंपेरेटिव पॉजिटिव भी होते हैं और नेगेटिव भी होते हैं। फॉर एग्जांपल अब किसी ने बोल दिया कि प्लीज़ क्लोज the door, ये क्या है, ये रिक्वेस्ट है, बट कैसी रिक्वेस्ट है, पॉजिटिव वाली रिक्वेस्ट है। अब कोई बोल दे please don't close the door, तो ये नेगेटिव है, ये हमारा नेगेटिव इंपेरेटिव सेंटेंस है, बट है फिर भी क्या, रिक्वेस्ट। तो इसी तरह से हमारे इंपेरेटिव सेंटेंस पॉजिटिव भी हो सकते हैं, नेगेटिव भी हो सकते हैं। इंपेरेटिव सेंटेंस कौन से हुए, जो हमें कमांड, रिक्वेस्ट या एडवाइस या फॉर एग्जांपल कोई सजेशन देते हैं, वो क्या है हमारे इंपेरेटिव सेंटेंसेस। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस कौन से होते हैं हमारे, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस जो होते हैं वो हमारे स्ट्रॉन्ग फीलिंग को एक्सप्रेस करते हैं, जो हमें सडन फीलिंग आती है उसे एक्सप्रेस करते हैं हमारे कौन से सेंटेंसेस, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस। ये आप लोगों को एक छोटा सा डंडा और डॉट दिख रहा होगा, ये आपका एक्सक्लेमेशन मार्क होता है जो आपके एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस के पीछे आप लोगों को सभी को मिलेगा ही मिलेगा। तो आप लोगों को क्या करना है, जैसे सडन फीलिंग क्या होती है, कोई अचानक से बहुत खुश हो जाता है, कोई बहुत उदास हो जाता है, तो हम वाओ भी बोलते हैं, हुर्रे भी बोलते हैं। ये हमारी कैसी फीलिंग है, ये हमारी सडन फीलिंग है जो हमारे इमोशन को सडनली एक्सप्रेस करती हैं। तो ये हमारे कैसे सेंटेंस होते हैं, ये हमारे एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस होते हैं। जैसे यहाँ पे थर्ड एग्जांपल देखिए, how हो I did not see you come in. वो एकदम से डर जाता है कि मैंने तुम्हें अंदर आते हुए देखा ही नहीं। डर गया, कैसी फीलिंग थी? डर की, कैसा डर था? सडनली आने वाला। तो ये किसको एक्सप्रेस करता है? सडन फीलिंग को। बहुत बार क्या होता है, हमारे जो ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, ये हमारे हाउ और व्हाट से स्टार्ट होते हैं। जैसे हम बोलते हैं how beautiful, पीछे एक्सक्लेमेशन मार्क हो जाता है। ये हमारे किसको दिखाता है? हमारी हैरानी को, यानी हमारे सरप्राइज को दिखाती है ये फीलिंग। अब इसी तरह से हमारे ये क्या हो सकते हैं, अब इन्होंने क्या दिया हुआ है, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस। हमने फर्स्ट पढ़ा था कि हमारे जो असर्टिव सेंटेंसेस थे, उस असर्टिव सेंटेंसेस को इन्होंने किसमें ट्रांसफॉर्म, मतलब ट्रांसफॉर्मेशन किसमें की है, इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस में। अब असर्टिव सेंटेंस हमें क्या देता है भाई, इंफॉर्मेशन देता है, स्टेट बताता है। और इंटेरोगेटिव हमसे क्या पूछता है, क्वेश्चन पूछता है। अब हमें फर्स्ट देखो, मैं आपको फर्स्ट बताऊंगी, आगे वाले सब आपने खुद करने हैं। देखो, there is a clock on the wall, दीवार पर क्या है, घड़ी है, ठीक है। अब इस दीवार पर क्या है, दीवार पर घड़ी है। ये सिंपल आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है। अब जब आपने इसको इंटेरोगेटिव बनाना है तो आप इसको क्या पूछोगे, इसको कैसे पूछोगे, क्या दीवार पर घड़ी है, ऐसे ही पूछोगे ना, क्वेश्चन में पूछोगे। आपने इंफॉर्मेशन दी कि दीवार पर घड़ी है। अब आप किसी के घर जाते हो, आपको नहीं पता उनकी दीवार पर घड़ी है या नहीं किसी रूम में, तो आप उनको जाकर क्या पूछोगे, आपकी दीवार पर घड़ी है, क्या आपकी दीवार पर घड़ी है? तो आपने उससे क्वेश्चन पूछा ना। तो क्वेश्चन पुट करते टाइम मैंने आपको पहले भी बताया था कि हम क्या करेंगे, हमारी जो हेल्पिंग वर्ब होती है वो आगे आ जाएगी और जो हमारा सब्जेक्ट होता है वो पीछे। हमारी हेल्पिंग वर्ब क्या है इसके अंदर, इज़ है, वो आगे चली जाएगी और देयर कहाँ आ जाएगा, पीछे आ जाएगा। और जब इंटेरोगेटिव बनाते हैं तो हमारा क्वेश्चन मार्क जो है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है, जो इसके पीछे हमारा लगेगा। उसके बाद I can lift this box, I can lift this box, ठीक है। तो अब जब हमने क्या बनाना है, अब हमें इसके इंटेरोगेटिव बनाना है। तो मैंने क्या बताया कि हमारा सब्जेक्ट आ जाएगा पीछे और साथ ही साथ जो हमारा क्या है, जो हमारा हेल्पिंग वर्ब है यानी एक मोडाल है, वो उसको हम क्या करेंगे, उसको हम आगे शिफ्ट कर देंगे और इंटेरोगेटिव के लिए क्या लगाएंगे, क्वेश्चन मार्क। तो ये हमारा क्या फॉर्म बन जाएगी, I can lift this box, मैं इस बॉक्स को उठा सकता हूँ। और जब वो उससे पूछे कि क्या मैं इस बॉक्स को उठा सकता हूँ, तो ये क्या बन जाएगा, can I lift this box. अब हमने नेक्स्ट वाला जो आपकी एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज नहीं है, आप लोगों की एक टेस्टिंग लगा लो कि आपने जितना पढ़ा है वो आपको कितना समझ आया है उसके लिए है। तो आप लोगों का ये है एक्सक्लेमेटरी इनटू एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस को आपने किस में चेंज करना है, असर्टिव सेंटेंसेस के अंदर चेंज करना है। एक्सक्लेमेटरी क्या होती है? जिसको आप किसमें करते हो, हैरानी शो करते हो। और असर्टिव सेंटेंसेस कौन से होते हैं? जिसके अंदर आप लोग कोई इन्फॉर्मेशन देते हो। अब हैरानी को इन्फॉर्मेशन में आपने क्या करना है, ट्रांसफॉर्मेशन करनी है। अब देखो इसमें एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस फर्स्ट देखो, what a pretty flower, what a pretty flower. मैंने बोला था कि जो हमारे एक्सक्लेमेटरी वाले सेंटेंसेस होते हैं वो मैक्सिमम टाइम मतलब डब्ल्यू और एच यानी व्हाट और हाउ से एक्सप्रेस करते हैं। What a pretty flower, कितना, और तब ये क्या में और कैसे में नहीं, कितना और हैरानी की सरप्राइज वाली फॉर्म में क्या है, ट्रांसफॉर्मेशन हो जाती है। What a pretty flower मतलब वो हैरानी सरप्राइज बता रहा है अपनी फीलिंग्स को, अपनी फीलिंग जो उसको सरप्राइज हुई है उसको देख के उसे बता रहा है कि कितना सुंदर फूल है। अब जब हम इसको असर्टिव में एक इन्फॉर्मेशन में प्रोवाइड करते हैं किसी पर्सन को तो हम क्या कहेंगे, यह फूल बहुत सुंदर है। तो हम इसको क्या बना देंगे, वो एक थिंग है यानी एक चीज़ है, तो हम उसको इट में कन्वर्ट करेंगे। Because क्यों, क्योंकि वो कैसी है, वो बिल्कुल भी मूव करने वाली चीज़ें नहीं है, तो वो किसमें हो जाएंगी, हमारा सब्जेक्ट क्या बन जाएगा, इट। और it is a pretty flower, जो हमारा एक्सक्लेमेशन मार्क है वो हट जाएगा। असर्टिव में क्या लगता है, फुल स्टॉप। ठीक है, नेक्स्ट वाला आप लोग खुद से करेंगे। इम्पेरेटिव सेंटेंसेस को इंटेरोगेटिव में बदलना है। जैसे आप लोगों ने लास्ट किया, क्या किया आप लोगों ने, असर्टिव को इंटेरोगेटिव में बदला, सेम ऐसे ही आप लोग इन्हें भी क्या करेंगे, किस में चेंज करेंगे, इंटेरोगेटिव में। ये एक्सरसाइज आप लोग खुद से करेंगे, ये आप लोगों के लिए एक होमवर्क है। साथ के साथ आप लोग बच्चा, ये जो आपकी फोर्थ एक्सरसाइज है, identify and write the type of the following sentences, मैंने आप लोगों को बता दिए, मैंने आप लोगों को ये बता दिया कि वो सेंटेंस कैसा दिखता होगा, पीछे कौन सा मार्क होगा, जब आगे आएगा तो कौन सा बनेगा, ये सब मैं आप लोगों को अच्छी तरह से मेरी लास्ट वीडियोस में भी बता चुकी हूँ। तो आप क्या करोगे, इसको अच्छे से देखोगे। आप लोगों की एक्सरसाइज फोर है ये, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो और उसके बाद क्या करोगे, स्क्रीनशॉट लेकर इसका आप घर पे इसको होमवर्क में करोगे। जो बच्चे कर सकते हैं वो मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देंगे, जो भी क्वेश्चन आपसे हो जाता है, नहीं होता तो आप मेरे से पूछिए, मैं आपको बताऊंगी। अदरवाइज़ हमारी जो कल वाली वीडियो है उसके अंदर हम लोग इसकी जो है सॉल्यूशन करेंगे। आ, ये आप लोगों की एक्सरसाइज फोर्थ है, नीचे वाला जो एक्सरसाइज है इसकी भी बच्चा आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपके टेन क्वेश्चन है और कल हम लोग क्या करेंगे, इसका सॉल्यूशन करेंगे। लास्ट से लास्ट वीडियोस फर्स्ट लेक्चर से स्टार्ट करने के लिए लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं अच्छी तरह से। और कुछ नहीं समझ में आ रहा कमेंट बॉक्स में मेरे से कमेंट करके पूछिए। अपनी फेयर नोटबुक प्रॉपरली प्रिपेयर कीजिएगा। मैंने यूट्यूब के ऊपर आप लोगों को इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं, वो अच्छे से देखिए देखिएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैंने बताई हुई है कि नोटबुक आप कैसे प्रिपेयर करोगे। ओके स्टूडेंट्स, तो thank you.